हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Priti Jain और आज मैं आपके साथ एक श्रग का वीडियो शेयर कर रही हूं जो इस तरह का है। और यहां मेरे पास दो मीटर कपड़ा है तो मैंने उतना लिया है। आप ढाई मीटर या तीन मीटर कपड़ा भी ले सकते हैं लेंथ के हिसाब से। और उसी में लगाने के लिए मैंने कुछ लेस ली है। इस श्रग में कितनी लेस यूज़ होगी ये मैं आपको लास्ट में बता दूंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ पेपर पर। तो देखिए, जैसे कि ये हमारे पास दो मीटर कपड़ा है तो हम इसे सबसे पहले करेंगे डबल फोल्ड। और डबल फोल्ड करने के बाद हम इसे इस तरह से ट्राइंगल में फोल्ड कर लेंगे। जैसे कि आपने अम्ब्रेला स्कर्ट बनाई होगी, अगर अम्ब्रेला स्कर्ट आपने नहीं बनाई हो तो एक बार उसके वीडियो को आप ज़रूर देखिए। सेम उसी प्रोसेस में मैं इसे बना रही हूँ। तो ये ट्राइंगल फोल्ड करने के बाद अब जहाँ कमर का नाप लेते हैं वहाँ हमको लेना है शोल्डर का नाप। अब देखिए, ऊपर की लाइन को मैंने पूरा सीधा रखा है और ये ट्राइंगल है, ठीक है। अब यहाँ से हमको शोल्डर का नाप लेना है तो शोल्डर फोर्टीन है, उसका हाफ हम लेंगे सेवन इंच। और ये लाइन आपने देखा मैंने बिल्कुल स्ट्रेट लगाई है इस तरह से। इसे ऐसे जो कमर हम नापते हैं ना, यहाँ से दोनों बराबर हैं, उस तरह से नहीं लेना है, ये पूरी स्ट्रेट लाइन लगानी है। तो ये हमने सेवन इंच शोल्डर का लगा लिया है। अब यहाँ से आपको लगाना है जो एल्बो होती है ना, उसका नाप। तो यहाँ शोल्डर से एल्बो तक हम 11 इंच लेंगे और यहाँ से एक सिक्स इंच का आपको यहाँ पर होल करना है। तो यहाँ से यहाँ तक तो 11 इंच हो जाएगा और ये 6 इंच का मैंने यहाँ पर होल किया। उसके बाद आप लंबाई देख लीजिए, आपको कितनी लंबाई लेनी है। अगर आपको आगे और पीछे बराबर रखना है तो आपको यहाँ पर हो सकता है हल्का फुल्का जोड़ आए इस तरह से, लेकिन अगर आप हाई लो पैटर्न लेना चाहते हैं तो आप इस तरह कीजिए, क्योंकि ये वाला जो पीस है ना ये बैक में जाएगा और ये जो फ्रंट के जो ओपन वाले दो पीस है ना ये फ्रंट में आएंगे, तो हाई लो वाला पैटर्न बन जाएगा। अगर हम इसे फ्रंट में इतना ही रहने दें और बैक में जितना भी है ना उसे लेकर आप इस तरह राउंड शेप दे दें तो ये हाई लो का पैटर्न हो जाएगा। और अगर पूरा आपने यहाँ से यहाँ तक किया ना तो वो काफ़ी छोटा हो जाएगा, इसलिए मैं इसे इस पैटर्न में बना रही हूँ। अगर आपका ढाई या तीन मीटर कपड़ा होगा तो आपका आप बराबर ले सकते हैं पूरा अम्ब्रेला। अब मैं इसकी कटिंग करके आपको बता देती हूँ। देखिए, ये हमने नीचे का शेप ले लिया, ये मैंने स्ट्रेट कट किया बिल्कुल, और यहाँ से हमने एल्बो का जो हम ये एल्बो निकालेंगे ना, स्लीव्स का जो आर्म होल होता है वो यहाँ से कट किया। अब इसे आप खोलेंगे तो नेक पर आपको इस तरह से स्क्वायर मिलेगा। अब यहाँ से जब हम इसे फोल्ड कर देंगे तो आपका पैटर्न कुछ इस तरह का आएगा। ये आपका शोल्डर वाला पोर्शन हो जाएगा, यहाँ पर ये आर्म होल हो जाएंगे और ये हाई लो वाला पैटर्न हो जाएगा। और यहाँ पर हम पूरे में लेस लगाएंगे, यहाँ पर भी लेस लगाएंगे। तो सिर्फ इस जो श्रग है इसमें दो कट हैं, एक आपको शोल्डर का कट करना है और यहाँ पर आर्म होल का कट करना है सिर्फ। और यहाँ आप शेप दे सकते हैं जैसी भी आप चाहें। तो इसे हम पूरा इस तरह से कर लेते हैं।
कॉर्नर भी नहीं आएँगे और ये इस तरह से हो जाएगा। तो सेम इसी प्रोसेस को अब हम करेंगे अपने फैब्रिक पर। तो सबसे पहले फैब्रिक को करना है डबल फोल्ड। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस कपड़े को डबल फोल्ड बिछा लिया है। यहाँ से ये ओपन साइड है और इस साइड से ये फोल्डेड साइड है। अब इस कॉर्नर को उठाकर मैं इधर रख लूँगी और इसे ट्रायंगल में कर लूँगी। तो देखिए मैंने यहाँ से उठाकर इसे ट्रायंगल कर दिया। अब ऊपर की साइड से हमको शोल्डर का निशान लेना है और यहाँ से आर्म होल का निशान लेना है। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर ये फोल्डेड था और ये आर्म होल का निशान था, तो पहले यहाँ पर हम शोल्डर का निशान लेंगे। तो ये स्ट्रेट रखना है आपको और 14 शोल्डर हैं तो 7 पर निशान लगा लेना है। अब आर्म होल के लिए आप 11 इंच मेज़र कीजिए। तो देखिए मैंने शोल्डर वाले निशान से यहाँ पर 11 इंच का लिया मेज़र और 6 इंच का आर्म होल के लिए निशान लगा दिया। आप चाहें तो इसे 8 इंच भी ले सकते हैं, लेकिन वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा क्योंकि 6 इंच का मैंने जो होल बनाऊंगी वो भी सिलने के बाद थोड़ा सा बड़ा होगा। अब हम यहाँ पर आर्म होल की शेप लगा लेंगे। अब देखिए यहाँ ऊपर की साइड मैंने शोल्डर का निशान लगा लिया और ये आर्म होल का निशान लगा लिया। अब नीचे से यहाँ पर ये ऊपर का पार्ट है तो आपको इस तरह से निशान लगाना है कि यहाँ नीचे ये हाई लो हो जाए, ये ऊपर और ये नीचे, और इस तरह से हम शेप लगा देंगे पूरे में।
तो शेप लगाने के बाद मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर मैंने शोल्डर की कटिंग कर ली है और यहाँ आर्म होल की कटिंग कर ली है और मैंने यहाँ पिनअप कर लिया था क्योंकि ये जॉर्जेट फैब्रिक है और यहाँ नीचे हमने बॉटम की कटिंग कर ली है। तो यहाँ से यहाँ तक जो मेज़रमेंट था 37, वही मैंने यहाँ से यहाँ तक लिया है 37 और इसकी कटिंग कर ली है। अब आप इसे एक बार खोल लीजिए डबल फोल्ड करके और पूरा एक शेप लगा लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि खोलने के बाद यहाँ पर ये नीचे से तो पूरा ट्रायंगल है, यहाँ पर हल्का सा कॉर्नर है, तो आप इसे शेप में ले लीजिए क्योंकि ये फ्रंट की साइड से आएगा।
तो ये मैंने पूरी शेप लगा ली है और अब हम इसकी करेंगे सिलाई। तो सबसे पहले आपको नेक पर सिलाई करनी है और आर्म होल पर।
अब आपको क्या करना है कि इसे यहाँ फोल्ड करना है, यूँ। ये शोल्डर ऐसे थे ना, तो ये शोल्डर पर सिलने से पहले हम पहले ये वाली पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले मैं हमको करना है फ्रंट के जो पीस हैं उस किनार को डबल फोल्ड करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये दोनों के साइड फोल्ड कर दिए हैं। अब आपको शोल्डर जॉइन करने हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया ना, जब आप इसका ऊपर से शोल्डर कट करें तो उसे जो भी आपका निशान आए ना उसके हाफ इंच ऊपर कीजिए। जैसे कि हम अम्ब्रेला स्कर्ट में कमर का निशान लगाने के बाद हाफ इंच ऊपर से कट करते हैं ना, वरना फिर ये चीज़ है ना बड़ी हो जाती है। तो इसे हम यहाँ से उल्टा करके सिलाई लगाएंगे। ये देखिए ये जो कॉर्नर है यहाँ पर, यहाँ से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे। अब आपको ख़ास बात यहाँ पर सिर्फ इतनी रखनी है कि ये जो कॉर्नर निकल रहा है तो यहाँ पर हम ये सिलाई लगाएंगे और इसे इस तरह से गुलाई दे देंगे। ये आप देख रहे हैं, इसे आपको सिलाई को यहाँ गोलाई में लाना है, ठीक है। अब इससे क्या होगा, आपका जो यहाँ की साइड शोल्डर है तो यहाँ कॉर्नर नहीं निकलेगा, ये एक जैसा कंधे पे ऐसे जाएगा बिल्कुल स्लोप में। तो सेम हम इधर करेंगे, यहाँ पर सिलाई लगा ली। तो जब हमने फ्रंट का पीस का जो किनार है वो डबल फोल्ड की है तो उससे यहाँ पर फोर इंच का गैप आ गया है, जो पीछे का जो नेक होता है बैक नेक, उसके लिए ज़रूरी है। अब आपको यहाँ पर इस पट्टी को रेडी करना है क्योंकि हमको ये नेक तैयार करना है। तो नेक तैयार करने के लिए मैं यहाँ से एक पट्टी को लगाऊंगी और उसे पीछे बारीक फोल्ड कर दूंगी। तो देखिए, इसे सिलने के बाद अब हम इसे फ्रंट की साइड पूरी पलट देंगे पट्टी को। मैंने अभी सिर्फ शोल्डर के पीछे वाली पट्टी को सिलाई कर दी है और बाकी हम पट्टी को तुरपाई करेंगे और चूंकि यहाँ लेस आ जाएगी इसलिए मैंने यहाँ पर इसे सिलाई कर दी है। बाकी आपको यहाँ पर बिल्कुल बारीक तुरपाई करनी है जिससे ये पट्टी दिखे नहीं। अब इसका नेक तो तैयार हो गया है, अब आपको इसका तैयार करना है आर्म होल। तो यहाँ पर हम एक पट्टी लगाकर तैयार करेंगे इसे और सबसे ज़्यादा फिनिशिंग हमें यहीं चाहिए। इस पट्टी को मैं ऐसा का ऐसा काट कट कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, आप इस तरह से पूरा जो आर्म होल है उसे तैयार कर लें। ये हमने फ्रंट की सिलाई लगा दी है और अब इसके ऊपर मुझे लगानी है लेस। तो यहाँ आर्म होल पर हम इस लेस को सिल लेंगे और अगर हो सके तो आप उस तरह की लेस लें जो कर्व हो सकती है। लेस लगाते समय टाँके को हल्का सा हम बड़ा रखते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमने ये दोनों आर्म होल तैयार कर लिए हैं। अब हम इसका जो बॉटम पार्ट है उसको तैयार करेंगे। अब देखिए ये इसका नेक वाला पोर्शन है, तो हम यहाँ से एक तरफ से हम पूरी पट्टी लगाएंगे और इस तरह नेक पर लगाते हुए नीचे जाएंगे। तो एक तो आपको फ्रंट में लेस लगानी है और दूसरा आपको इसके बॉटम में लगानी है लेस। तो मैं ये पूरी लेस लगा लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से इस श्रग का लुक आया है। सिर्फ शोल्डर पर दो सिलाइयाँ हैं इसमें और उसके बाद यहाँ की साइड से ये फ्रंट का पीस है, दो आर्म होल हैं और ये पूरा राउंड है। तो मैं इसे डमी पर लगाकर आपको दिखाती हूँ कि इसका किस तरह लुक आया है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से इस श्रग का लुक आया है और जो अभी चल रहा है पैटर्न वही इस श्रग का लुक आया है सेम। और इस श्रग में मेरी छः मीटर लेस यूज़ हुई है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैंने नौ मीटर लेस ली थी, लेकिन उसमें से छः साढ़े छः मीटर लेस इसके टॉप और श्रग में यूज़ हो चुकी है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर श्रग का वीडियो आपको पसंद आया और आप इसे और आप इस वीडियो को देखकर अपना श्रग बनाएं तो उसका पिक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।